दोस्तो स्वागत है आपका, आज मैं आपको सुनाऊंगी एक बेहत रोमान्चत थ्रिलर कहानी, चलिए शिरू करते हैं सुनील फोर्स चार कलब के विशाल हॉल में एक कोने की मेज पर बैठा था, उसकी बगल में कैलाश भारगव बैठा था, जो कि उसे वहाँ लेकर आया था स्टेज पर विदेशी परिधान पहने जो इसतरी मौजूद थी, और इंग्लिश में जान इसार का कोई गीत का रही थी, वो कैलाश भारगव की बीवी रूही थी स्टेज पर एक और पांच पीस का बैंड सजा हुआ था, जो की रूही को रिदम दे रहा था बैंड में जो युवक्त प्यानो अकॉर्डियन बजा रहा था, वो टोनी था, और उसकी अनुराग भरी निगाहें केवल रूही पर टिकी हुई थी रूही की आवाज में कोई खास दम नहीं था, लेकिन आवाज की कमजोरी की कमी वो अपने शानदार जिस्म से पूरी कर देती थी गाने के साथ साथ वो ऐसे उत्तेजित अंदास से हिलते डूलती थी कि उसके जिस्म में जो लहने पढ़ती थी वो दर्शक को अपने कलेजे पर हावी होती मैसूस होती थी रूही को हाल ही में, हाल ही में विरासत में धेर सारी दौलत मिली थी दौलत के इलावा भी गाती वो शौंक के लिए और वावाही हासिल करने के लिए थी नाकी पैसा कमाने के लिए कैलाश भारगव के कतना नुसार रूही का टोनी के साथ रोमास चल रहा था और वो कैलाश भारगव से इस कदर बेजार हो चुकी थी कि वो किसी भी सूरत में उससे तलाग चाहती थी पोर्स चार क्लब के संचालक का नाम निहाल सिंग था सुनील उसे बाखु भी जानता था लेकिन जब से वो क्लब में मौजूद था तब से उसे निहाल सिंग के दर्शन नहीं हुए थे तभी गीत समाप्त हुआ रहा टोनी अपने संगी सात्यों के साथ उनके साजों की ताल पर प्यानो अकॉर्डियन बजाता रहा तुम्हारा लालत जायस है दोस्त सुनील एक लकी स्ट्राई का सिगरेट सुलगा चुपने के बाद बोला ऐसी शामदार बीवी को भला कौन छोड़ना चाहेगा लेकिन मैं उसे रोके रक्त कैसे सकता हूँ कैलाश भारगव व्यग्र स्वर में बोला तुम नहीं रख सकते सुनील ने बड़ी संजीत की से कहा जब दिल से दिल की रिष्टेदारी ना रही हो जब प्यार महबत की शमा बुच चुकी हो तो कोई मर्द अपनी औरत को जबरन अपने साथ नहीं रख सकता प्यारे लाल अगर वो तलाग चाहती है तो तलाग दे दो उसे ये तुमने मुझे राई दी है भारगव शिकायत भरे स्वर में बोला ऐसी राई तो मैं किसी वकील से भी हासिल कर सकता था तुम मेरे दोस्त हो तुम मुझे कोई ऐसी राई दो जिससे मेरी बीवी मुझे चोड़ कर ना जा सके तुम्हें लालच अपने यी बीवी का है या उसकी दौलत का भारगव ने बेचैनी से पहलू बदला उसने उत्तर देने के लिए मूँ खोला लेकिन फिर होंट भींच लिए देखो सुनील हमदर्दी बरे स्वर में बोला ये हिंदुस्तान है विलायत नहीं यहां तलाक हासिल कर लेना कोई आसान काम नहीं यहां दो चार गिनी चुनी वज़ों से ही तलाक होता है और वे वज़े ना पैदा हो ऐसी कोशिश तुम कर ही सकते हो वैसे तुम्हारा पुलंदा बांधने के लिए जो कोशिश रूही की तरफ से की जा सकती है वो यही है कि तुम्हें बेवफा साबित किया जा सके बेवफा क्या मतलब यह कि तुम्हारा किसी और और औरत से लव अव्यर है और तुम अपनी पतनी की तरफ वो ध्यान नहीं दे रहे हो जो कि एक निश्टावान पती को देना चाहिए लेकिन ऐसी तो कोई बात नहीं है नहीं है तो बड़ी खुशी की बात है है तो साब धान हो जाओ अपनी दाड़ी दूसरे के हाथ में देने से परहेस करो फिर रोही तुमसे तलाक नहीं हासिल कर सकेगी और तलाक हासिल किये बिना वो तुमें चोड़ तो सकती है लेकिन किसी दूसरे मर्द से सुनील के अर्थ और निगा स्टेज की तरफ डाली शादी नहीं कर सकती हम् लेकिन अगर वो तुमसे पीछा चुड़ाने को मरी जा रही है तो वो तुम पर बेवफाई की जूटी तोहमत लगाने की कोशिश कर सकती है क्या मतलब वो किसी लड़की को सिखा पढ़ा कर जबरन तुम पर थोप सकती है और फिर किसी पूर्व निधारित योशना पर काम करके तुमें गवाहों के सामने उसके साथ रंगे हातों पकड़ सकती है अगर वो ऐसे किसी शड्यंतर में कामयाब हो गई तो वो तुमसे अदालत में तलाख हासिल करने में कामयाब हो जाएगी मैं ऐसी नौबत नहीं आने दूँगा मैं साफधान रहूँगा बहुत समझतारी करोगे वो खामोश रहा एक बात बताओ सुनिल तनिक आगे को जुक कर बोला क्या सुला की कोई गुनजाइश नहीं है भारगव के जबड़े भिंच कए वे बोला उस हरामजादे टोनी के होते नहीं जब से रूही टोनी से मिली है तभी से उसे मुझसे देशत हो गई है महीनों पहले से उसने मुझसे बोलना चालना बंद किया हुआ था और फिर अब तो काफी समय से वो मेरे साथ भी नहीं रह रही अब कहा रहती है वो इस बैंड मास्चर के साथ ही कहीं रहती होगी अच्छा लेकिन तलाग से लिए रोही लगातार मेरे कान खा रही है ये टोनी का बच्चा उसे सिखाता पढ़ाता रहता होगा ना तुम उसे किसी सूरत में तलाग देने को तयार नहीं होना सुनील उसके नेत्रों में ज्ञांकता हुआ बूला भारगव निगाहें चुराने लगा अब तो तुम्हारी बीवी एका एक बहुत रईस हो गई है सुनील बोला अगर वो तुम्हें एक मोटी रकम की नकत ओफर दे तो क्या तुम उसको तलाग देना कबूल कर लोगे भारगव ने बेचैनी से पहलू बदला फिर वो संकोश पूंट स्वर में बोला अब तुमसे क्या चुपाना यार बीवी तो हाथ से निकल ही गई है कुछ माल पानी हाथ आ जाए तो मेरे आंसु पूंट चाएंगे मेरे ख्याद से अपनी आजादी की कोई मुनासिब कीमत अदा करने में रोही को कोई अतरास नहीं होगा अब तो वो खोब पैसे वाली औरत है मगर वो ऐसी कोई आफर पेश करे तब ना इस बारे में उससे बात की जा सकती है मुझसे तो वो कलाम करके राजी नहीं तुम कर देखो बात अगर वो किसी इज़दा तरीके से कोई ढंकी रकम मुझे आफर करे तो मैं तलाक में अडंगा लगाने की कोशिश नहीं करूँगा ठीक है मैं उससे बात करूँगा अगर वो बात करने को राजी ना हो तो उसके वकील से बात कर देखना अच्छा कोई वकील भी है उसका हाँ सूर्य नारायन उसके विरासत की देखबाल भी वही कर रहा है अब रूही पैसे वाली औरत है तो जुर्बेकार लोगों की ऐसी सेवाई भला वो क्यों न प्राप्त करे छीक है अब यहां से प्रस्थान किया जाए भारगव ने सहमती में सिर हिलाया उसने हाथ के इशारे से वेटर को बुलाया और उसे बिल लाने को कहा वेटर ने उसे बिल पेश किया भारगव ने अपना पर्स निकाला और सो सो के दो नोट उसकी ट्रे में डाल दिए वेटर वहाँ से विदा हो गया सुनील ने एक नया सिग्रेट सुलगाया और स्टेश की तरफ देखने लगा जहां की अब एक कैबरे डांसर प्रकट हो गई थी तभी दो सूर धारी व्यक्ति भारगव की कुरसी के दाएं बाएं प्रकट हुए सुनील को उनकी उपस्तिती का तभी आभास मिला जब उनमें से एक बोला मिस्चर भारगव भारगव ने सिर उठाया और बोला हाँ आप जड़ा हमारे साथ कलब के आफिस में तश्रीफ लाईए किस लिए भारगव के माते पर बल पड़ गए और हैं कौन आप मेरा नाम रमन है वो शुष्क स्वर में बोला मैं CID ओफिसर हूँ ये रहा मेरा आइडेंटिटी कार्ड भारगव मुँ बाए कभी कार्ड को और कभी उसे देखने लगा उठकर मेरे साथ चलिए रमन रमन ने कार्ड वापिस जेब में रख लिया और अधिकार पूंट स्वर में बोला भारगव ने व्याकुल भाव से सुनील की तरफ देखा मेरा नाम सुनील है सुनील बोला मैं मिस्चर भारगव का दोस्त हूँ क्या मैं भी इनके साथ चल सकता हूँ रमन एक शन हिच किचाया फिर उसने सहमती में सिर हिला दिया सुनील और भारगव उठकर रमन और उसके साथ ही के साथ हो लिये चारो निहाल सिंग के आफिस में पहुँचे निहाल सिंग लगबग पचास साल का हिष्ट पुष्ट सिर से एकदम गंजा आदमी था वो बड़ी चिंता पून मुद्रा बनाई अपने विशाल मेज के पीछे बैठा था भारगव साहब वे बोला मैं तुम खामोश रहो निहाल सिंग रमन बीच में बोल पड़ा बैठिए आप लोग सुनील और भारगव दो कुर्सियों पर अगल बगल बैठ गए रमन ने अपनी जेप से सौ सो के दो नोट निकाल कर भारगव को दिखाए और बोला सौ सो के ये दो नोट तुमने अभी वेटर को दिये थे ये नोट कहां से आए तुम्हारे पास कहां से आए क्या मतलब? भारदव हैरानी से बुला कहीं से आए हू मेरे पास? तुम्हे क्या? हमें हैं ये जाली नोट है क्या? ये जाली नोट है जो किसी नहायत तजुर्बेकार आदमी ने बनाई है इनको जाली नोटों की सूरत में पहचान लेना किसी एरे गेरे आदमी के बस का काम नहीं ये नोट कहां से आई तुम्हारे पास मुझे नहीं पता भगवान कसम मुझे याद नहीं कि ये नोट मुझे कहां से मिले थे और ये कब से मेरे पास हैं मुम्किन है ये अपने बैंक से लाया हूँ कुछ दिन पहले मैंने पंद्रा सो का एक चेक बुनवाया था जिसके के भुकतान में मुझे सौ सो के नोट मिले थे फिर से सोचो ये नोट तुम्हारे पास कहां से आई रमन कठोर स्वर में बोला बैक में जाली नोट नहीं मिला करते मिस्चर जिस सिरिस के ये नोट है वो सारी सिरिस हमारी निगाह में है इस सिरिस के और भी नोट इस चेहर में पकड़े गए है कई ऐसे नोट पहले भी इस कलब में चल चुके है और हमें खबर लगी है कि जब से ये जाली नोट प्रकट हुए है तभी से तुम इस क्लब में आ रहे हो आप लोग यूँ एका एक आनन फानन यहां कैसे पहुँच गए सुनील ने पूछा हम यहां ना एका एक पहुँचे हैं और ना आनन फानन पहुँचे हैं रमन बोला हम कई दिनों से इस क्लब पर घात लगाए हुए थे हमने इस सिरिस के नोटों के नमबरों के बारे में निहाल सिंग को भी बताया हुआ था निहाल सिंग सौ सो के नोटों में हुए हर भुपतान को चेक करता था इसे फौरण पता लग गया कि ये नोट जाली थे फिर वेटर ने इसे बताया कि ये नोट उसे भारगव ने दिये थे निहाल सिंग ने फौरण ही अमे खबर कर दी I see, सुनील बड़ी गौर से निहाल सिंग को देखता हुआ बोला जरा अपनी जेप से बाकी के नोट निकालो, रमन भारगव से बोला भारगव ने सुनील की तरफ देखा, सुनील ने सहमती में सिर हिला दिया भारगव ने अपना पर्स निकाल कर मेज पर रख दिया रमन ने पर्स उठा लिया और उसे खोल कर उसमें मौजूद अन्य नोटों का बड़ी बारी की से मौईना किया फिर उसने पर्स बंद करके वापिस भार्गव को दे दिया प्रत्यक्षते उसे और कोई संदे जनक नोट दिखाई नहीं दिया था अब संतुष्ट है आप लोग भार्गव बोला नहीं रमन गंभीरता से बोला तुम्हें हमारे साथ हेट क्वाटर चलना होगा क्यों ये वहीं चलकर बताया जाएगा तुम मुझे गिरफतार कर रहे हो क्या इसकी नौबत नहीं आएगी तुम पड़े लिखे समझदार आदमी हो मुझे उम्मीद है कि तुम सरकारी काम में खाम खा अडंगा फसाने की कोशिश नहीं करोगे और एक जिम्मेदार शेहरी बनकर दिखाओगे लेकिन तुम मुझे हेट कौर्टर ले जाना क्यों चाहते हो वहां तुम्हारी मुकमल जामा तलाशी होगी और तुम्हारा बेयान रिकॉर्ट किया चाएगा भारगव ने कातर भाव से सुनिल की तरफ दिखा चले जाओ सुनिल आश्वासन पॉन्ट स्वर में बोला अगर तुम निर्दोश हो तो डरते क्यों हो मैं निर्दोश हूँ इन जाली नोटों से मेरा कोई वास्ता नहीं भारगव बोला चलो रमन बोला भारगव ने शिकायत भरी निगाहों से निहाल सिंग की तरफ देखा मेरी मजबूरी थी निहाल सिंग दबिस्वर में बोला मैं इन लोगों से चुपा कर नहीं रख सकता था कि जाली नोट वेटर को तुम से मिले थे लेकिन अब चलने की करो रमन कठोरता से बोला अच्छी बात है भारगव ने अब हत्यार डाल दिये चलो वे लोग भारगव को अपने साथ लेकर वहां से विदा हो गई सुनील भी वहां से विदा हो गया सारे रास्ते वो भारगव और जाली नोटों के बारे में सोचता रहा भारगव को पैसे का बहुत लालश था सुनील को ये बात एकदम असंभव नहीं लगती थी कि उसकी जाली नोट करीदने या किसी और तरीके से हासिल करने का कोई साधन दिखाई दिया हो और उन्हें हासिल कर लिया हो लेकिन ये असंभव था कि वो जाली नोट खुद शाखता हो या उनका व्यपार करने वाले किसी गैंग में शामिल हो अगले दिन टेलिफोन की निरंतर घंटी बशती रही सुनील की नीन खुली रिसीवर उठाने से पहले उसने घड़ी पर द्रिष्टी पात किया नोबच चुके थे और चमकीली धूप खिड़की के रास्ते भीतर दाखिल हो रही थी हलो वे रिसीवर उठा कर माउट फीस में बोला सुनील दूसरी और से पूछा गया हाँ कौन मैं कैलाश भारगव बोल रहा हूं कहा हो जेल में क्या बेकर अफ्तार कर लिया गया हूं कल ही पुलिस ने मेरे फ्लेट की तलाशी ली थी पुलिस कहती है कि तलाशी में मेरे फ्लेट में से 20,000 रुपए के सौ सोन के जाली नोट बरामद हुए है नहीं, पुलिस वाले कहते हैं कि मैंने वे नोट एक जूतों के डिबे में बंद करके अपने कपड़ों की अलमारी में छुपा कर रखे हुए थे क्या तुमने ऐसा किया था? सवाल ही नहीं पैदा होता तो फिर वे नोट तुम्हारे फ्रेट में किसने रखे? मुझे क्या पता? लेकिन सुनील मुझे फसाया जा रहा है भगवान कसम उन जाली नोटों से मेरा कोई वास्ता नहीं तुमने फोन कैसे किया? दस बजे मुझे अदालत में पेश किया जाने वाला है भगवान के लिए मुझे जमानत पर चुरवाने के लिए अदालत में पहुंच जाना ओके मैं पहुंच जाओंगा संबंध विच्छेद हो गया सुनील बिस्तर से निकला और जल्दी जल्दी तयार होकर अपने फ्लैट से कूच कर गया वो कचेहरी पहुंचा वहां उसने सबसे पहले भारगव के लिए एक वकील किया और उसे सारी स्थिती समझाई फिर वो वकील के साथ जज की कोट में पहुंचा जहां भारगव को पेश किया गया था जमानत के नाम पर सरकारी वकील यूँ भड़का जैसे उसने गाली सुन ली हो उसने भारगव को एक खतरनाक मुझरिम और जाली नोट बनाने वालों के गिरो का सरदार साबित करने की कोशिश की उसने कहा कि अभी केवल 20,000 के नोट बरामद हुए है अगर उसे आजाद कर दिया गया तो वो फरार भी हो सकता था और जाली नोटों के उस चौप को नश भी कर सकता था जो कि अभी पुलिस के हाथ लगना था जज ने सरकारी वकील के कथन से इतिफाक तो जाहिर किया लेकिन फिर भी उसने जमानत की स्विक्रिती दे दी और जमानत की रकम मुकरर की एक लाख रुपेया नकत भारगव के वकील ने बहुत जिरह की कि वो रकम बहुत ज्यादा थी लेकिन जज टस से मसना हुआ हार करवकील ने हत्यार डाल दिये अब एक लाख रुपे की नकत जमानत का इंतिजाम करना सुनील का काम था खुद उसके पास इतनी मोटी रकम होने का सवाल ही नहीं पैदा होता था उसने ऐसी मोटी रकम अदालत में जमा करवाने में समर्थ अपने दो-चार मित्रों को फोन किया रमा कांथ भी जिन में शामिल था लेकिन संयोग वश कोई भी तुरंत उपलब नहीं था शाम तक बड़ी कठीनाई से सुनेर जुआला प्रसाथ को भारगव की जमानत देने के लिए तयार कर पाया जुआला प्रसाथ पेशेवर जमानत देने वाला आदमी था जो पैसा कमाने के लिए वेश्याओं, कॉल गर्ल्स, जुआरियों, ठगों वगेरा की जमानतों का इंतजाम किया करता था एक लाख रुपे की नकट जमानत की बात सुन कर वो भी सक पकाया चार्ज क्या है? उसने पूछा मेरे दोस्थ भारगव के पास जाली नोट बरामद हुए है सुनीन ने बताया इस मामुली अपराथ की एक लाख रुपेया जमानत? हाँ, ये तो बहुत ज्यादा है है, लेकिन क्या किया जाए? रकम जज ने फिक्स की है तुम्हारे इस दोस्थ के पास कोई जमीन जाएदाद है कोई सिक्यॉरिटी या शियर है जमानत की जमानत के तौर पर वो कोई चल या अचल संपत्ती पेश कर सकता है क्या? अगर वो ऐसा कुछ कर सकता होता तो मैं तुम्हारे पास क्यूं आया होता ज्वाला प्रसाद? ज्वाला प्रसाद कुछ चर्ण सोचता रहा और फिर बोला तुम इस आदमी को अच्छी तरह जानते हो ना? हाँ, वो मेरा दोस्त है दोस्त तो हुआ लेकिन वो आदमी भरोसे का है या नहीं जमानत पर रिया होते ही वो कहीं परार तो नहीं हो जाएगा कहीं वो मेरा लाक रुपे या डुबाने का सामान तो नहीं कर देगा नहीं यार, वो एक जिम्मेदार नागरिक है इतना जिम्मेदार कि वो अपने नोट खुद शापता है ये उस पर इल्जाम लगा है ज्वाला प्रसाद अभी हकीकत में कुछ साबित नहीं हो सका है पिर भी मैं उसका जामिन हूँ वो फरार नहीं होगा अच्छी बात है तुम कहते हो तो मैं जमानत भर देता हूँ ज्वाला प्रसाद ने एक लाक रुपेया भारगव के जमानत के तौर पर जमा करा दिया भारगव रिहा कर दिया गया सुनीर उसे अपने साथ ले आया अब सच-सच बोलो क्या किस्सा है सुनीर ने पूछा भारगव ने उत्तर नहीं दिया देखो तुम बहुत जमेले में फसे हुए हो जो इलजाम तुम पर लगाया गया है उसे तुम मामुली मत समझो और खामोश रहने से काम नहीं चलेगा जब तक सारी बात नहीं बताओगे तब तक मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकूँगा अब मैं आजाद हूँ वो धीरे से बूला अब मैं खुद भी काफी कुछ कर सकता हूँ क्या कर सकते हो मैं ये पता लगाने की कोशिश कर सकता हूँ कि जाली नोटों के इस जमेले में मुझे किसने फसाया है कैसे तुम महेश कुमार को जानते हो वो प्राइविट जासूस हाँ वही तुम उससे मदद हासिल करने की फिलात में होगे क्या हर्ज है वो मेरा दोस्त है वो बेकार का आदमी है तुम्हारे लिए कुछ कर तो पाएगा नहीं उल्टे तुम्हें किसी और जमेले में जरूर फसादेगा तुम उसे अच्छी तरह से नहीं चानते हो वो बहुत उस्ताद है वो बहुत बदमाश है है भी तो मेरे साथ बदमाशी नहीं करेगा देखो रमा कान कहीं गया है उसे आ लेने दो मैं तुम्हारे लिए मैं इंतिजार नहीं कर सकता मैं महेश कुमार के पास जाता हूँ मर्जी तुम्हारी सुनील ने हत्यार डाल दिये वो चला गिया सुनील कुछ शन खामोश बैठा रहा फिर उसने टेलिफोन उठाया और फोर्स चार कलब में फोन किया वहां निहाल सिंग से संपर्ख सापित हो जाने पर उसने उससे पूछा कि क्या वो बता सकता था कि उसकी रूही से कहा बात हो सकती थी निहाल सिंग ने उसे एक पोन नमबर बता दिया सुनील ने उस नमबर पर पोन किया रूही लाइन पर आई तो उसने उसे बताया कि भारगव उसे तलाग देने को तयार है सर्च रूही को उसकी बात पर विश्वास नहीं हुआ तुम्हारा मतलब है कि वो कोई बखेडा नहीं करेगा ऐसा इंतजाम किया जा सकता है सुनेल साब धानी से बोला कि वो कोई बखेडा ना करे ओ वो फॉरण सुनेल की बात का मतलब समझ गई यानि कि मुझे अपनी आजादी की किमत अदा करनी होगी यही समझ लो समझ लिया ठीक है मुझे सौदा मन्सूर है मैंने सुना है कि वो पुलिस की गिरफ में आ गया है उस जंजाल से छूटने के लिए आज कल उसे वैसे भी पैसे की जरूरत होगी इस बारे में मुझे बात किस से करनी होगी उसके किसी वकील से या खुद उसी से मुझसे बात करने से ही काम चल जाएगा सुनील ने कहा ओके बाई मी तुमें मालूम ही होगा कि मैं फोर्स चार कलब में गाती हूँ आज राद दस बजे तुम वहां आ जाना बात कर लेंगे मैं अपने वकील को भी बुलवा लूँगी चीक है सुनील बोला उसने रिसीवर रग दिया निर्धारित समय पर सुनील फोर्स चार कलब पहुँचा वहां स्टेश पर अपनी प्यानो अकॉर्डियन के साथ टोनी मौजूद था लेकिन रूही स्टेश पर दिखाई नहीं दे रही थी सुनील ने एक वेटर से रूही के बारे में पूछा वेटर सुनील को कलब के पिछवाड़े के एक कमरे में छोड़ गया वहां रूही एक ड्रैसिंग टेबल पर बैठी अपना मेकप दुरुस्त कर रही थी आओ वो बोली बैठो सुनील उसके समीब बैठ किया तो तुम हो सुनील हाँ सुनील मुस्कुराया तुम तो कुछ जाने पहचाने से लग रही हो लगता है मैंने तुम्हे हाल ही में कहीं देखा है मुमकिन है याद आया कल रात तुम कलब में कैलाश के साथ मौझूद थे कर्येक्ट तो कैलाश को अकल आ गई है उसे पता लग गया है कि वो मुझे बांद कर नहीं रख सकता यही समझ लो क्या चाहता है वो तुम्हें मालुम ही है ओ, कितना ये तो तुम पर निर्भर करता है उसने भी तो कोई रकम सोची ही होगी लेकिन तुम अपनी आजादी की कीमत बहतर आंख सकती हो तुम्हें किसी रकम का नाम लो दस रुपए सुनील हड बढ़ा कर उसका मूद देखने लगा मजाद मत करो वो शुश्क स्वर में बोला मैं मजाद के मूड में नहीं हूँ मैं खुद मजाद के मूड में नहीं हूँ सुनो मिस्चर कल तक मैं किसे भी कीमत पर कैलाश से अपनी आजादी खरीदने को तयार थी लेकिन ये कल की बात थी आज वो मुसीबत में है और उसको उस मुसीबत से उबारने के लिए मैं अपनी एक उंगली तक हिलाने को तयार नहीं मुझे शुरू से ही शक्ता कि उसका किनी गैर कानूनी हरकतों में कोई हाथ था मुझे पता था देर सवेर उसने पुलिस की गिरफ में जरूर आना था सो वो आ गिया मुझे खुशी है इस बात की मैं तो भगवान से प्रातना करती हूँ कि वो लंबा नबे ऐसा नहीं होने वाला वो निर्दोश है उसके खिलाफ कुछ साबित नहीं हो सकेगा वो जरूर बरी हो जाएगा मुझे उम्मीद नहीं मुझे है और पती वो तुम्हारा हर हाल में रहेगा अगर उसे सजा हो गई तो नहीं रहेगा सजाय आफ्ता मुझ्रिम की बीवी को तलाक यो उसने चुटकी बजाई मिल जाता है तभी दर्वाजे पर टोनी प्रकट हुआ आओ वो उसे देखकर मिठे स्वर में बोली आओ टोनी टोनी कमरे में आ गया ये सुनील है वो बोली कैलाश का दोस्त है मैंने तुम्हें बताया ही था कि वो मुझसे क्या बात करने आने वाला है बात हो गई टोनी बोला हाँ वो बोली मैंने तलाक की सेहमती के बदले में कैलाश को दस रुपे की ओफर पेश कर दी है ठीक है न डानलिंग एक दम ठीक है सुनील उट खड़ा हुआ प्रत्यक्ष्टेवे दोनों उसे घिसने की कोशिश कर रहे थे एक बात भोल रही हो मैडम सुनील बोला ये हिंदुस्तान है विलायत नहीं यहा तलाक हासिल कर लेना इतना आसान काम नहीं और कैलाश भारगव से कानुनी तोर पर तलाक हासिल किये बिना तुम इस सादमी से शादी नहीं कर सकती हो सब ठीक हो जाएगा टोनी बोला पैसा हर मुश्किल आसान कर देता है तुम्हारे पास इतना पैसा है क्या मेरे पास तो है ना रोही जल्दी से बोली और मेरा सब कुछ टोनी का है पैसे से क्या करोगे तुम लोग सुनील बोला किसी किदाए की लड़की को हासिल करके उसके माध्यम से कैलाश को बेवफाई के इर्जाम में फसाने की कोशिश करोगे या किसी गुंडे को पैसे दे कर उसका कतल करवाने की कोशिश करोगे हमें ऐसा कोई काम करने की जरूरत नहीं कैलाश ने खुदी हमारी हर्ट जहमत बचा दी है टोनी बोला उसे सजा हो जाए फिर उससे रुही का तलाग यूँ टोनी ने भी चुटकी बजाई हो जाएगा ओ दोनों एक ही रा गलाप रहे हो दोनों ने अठास किया रुही सुनीर बोला जब तुमने पहले से ही फैसला किया हुआ था तो बात करने के लिए मुझे यहां क्यों बुलाया तुमने तुम्हारा मुखडा देखने के लिए वो शरारत भरे स्वर में बोली देख लिया हाँ बुरा हुआ क्यों अब हर रात को इस मुखडे के तुम्हें ऐसे रसीरे सपने आया करेंगे कि तुम इस चुतर मुर्ग की आलाद को बूल जाओगी दोनों के चहरे लाल हो गए लेकिन इस से पहले की उन दोनों में से कोई सक्त बात कह पाता सुनील उठा और कमरे से बाहर निकल गया हौल में बिच्छी मेजों के बीच से गुजरता हुआ वो बाहर की और बढ़ा तभी किसी ने उसकी बाहे थाम ली सुनील ठिटका घूमा उसे अपने समीप निहाल सिंग खड़ा दिखाई दिया बड़ी जल्दी जा रहे हो रिपोर्टर सहब वो मुस्कुराता हुआ बोला जल्दी कहा है सुनील उखडे स्वर में बोला ग्यारा बजने को है यहाँ तो ये जल्दी ही होती है निहाल सिंग बोला उसने अभी तक सुनील की बा नहीं छोड़ी थी आओ मेरी तरफ से एक-एक ड्रिंग हो जाए लेकिन अरे आओ तो निहाल सिंग उसकी बाहे थामे उसे एक बार में ले आया उसने बार्टेंडर को दो लार्ज शिवाज रिगल का ओर्डर दिया जो कि बार्टेंडर ने तुरंट सर्फ कर दिया दोनों दो उंचे स्चूलों पर बैट गए क्या चाहते हो स्कॉच का एक घून पीने के बाद सुनील ने पूछा निहाल सिंग ने बेचैनी से पहलु बदला खंखार कर गला साथ किया और बोला सुना है कैलाश भार्गव जमानत पर छूड़ गया है ठीक सुना है तुमिने हट कर दी उसने तो मेरे ही कलब में जाली नोट चलाने की कोशिश की उसने सिर्फ इर गया मालुम होता है उसका उसे चाहिए था कि वो ऐसे नोट बाजार में कुछ खरीदारी करते समय या किसी सिनेमा हॉल जैसे भेड़ भाड़ वाली जगा पर चलाता यानि कि तुम भी उसे गुनागार तो मान ही चुके हो क्या नहीं है वो वो अपने आपको निर्दोष बताता है वो तो उससे उपेक्षित ही है कभी कोई अपने मूँ से भी अपना अपराथ स्विकार करता है क्या उसने सीधे सुनील की तरफ दिखा तुम्हें उसकी निर्दोषिता पर विश्वास है क्या हाँ और निहाल सिंग वो बहुत खतरनात मूर में है वो उस आदमी की खूब ऐसी तैसी करने का इरादा रखता है जिसने की उसे खाम खा जाली नोटों के चक्र में फसाया है किसने फसाया है उसे? ये उसे अभी मालुम नहीं लेकिन वो मालुम करने की कोशिश कर रहा है वो ड्रामा कर रहा है वो अपनी बे गुनाही की जूटी दुहाई दे रहा है सुनील चुप रहा मुझे नहीं पता कि वो गुनेगार है या बे गुना लेकिन एक बात मैं जानता हूँ कि जाली नोट यहां चलाने की उसकी उस हरकत ने मेरे लिए मुश्किल कर दी है तुम्हारे लिए क्या मुश्किल कर दी है उसने उसकी वज़ा से CID वाले मेरे सिर पर आ बैठे है उनका हर वक्त यहां मंडराते रहना मेरे जैसे धंदे के लिए मुफीद नहीं क्यों क्या यहां कोई गैर कानूनी धंदा भी होता है नहीं लेकिन फिर भी मैं नहीं चाहता कि मेरी कलब पुलिस या CID वालों की निगाहों में आ जाए ये बात आम हो गई तो मेरी ग्राकी पर पर्ट पड़ जाएगा तुम ये सब मुझे क्यों बता रहे हो इसलिए क्योंकि तुम कैलाश भार्गव के दोस्त हो बात ये है कि आज वो यहां आया था कुछ सूमने की नियत से आया मालूम होता था वो CID अभी भी उसके पीछे लगे हुए है वो बार बार यहां आएगा तो मेरी बदनामी होगी मेरा धंदा खोटा हो जाएगा देखो तुम्हारा वो दोस्त है इसलिए मुम्किन है वो तुम्हारी बात मान जाए तुम उसे समझाओ कि वो मेरी कलब का पीछा छोड़े आज जब वो यहां आया था तो तुमने उससे बात की थी क्या उसने मुझसे बात की थी मैं तो उससे बात करना क्या उसकी सूरत भी नहीं देखना चाहता था क्या कह रहा था वो? वो अपनी बेगुनाही का रागलाप रहा था अब बताओ मेरा इन बातों से क्या मतलब? तो मुसे समझाओ कि वो मेरा पीछा छोड़े और कहीं और जाए तुम्हारा पीछा कैसे छोड़ दे वो? उसकी मुसीबत की शुरुआत जब यहां से हुई है तो वो और कहां चाहे? पहले तो उसने यहां आना था ओके ओके अब आलिया वो अब कम से कम उसे इतना तो समझाओ कि वो बार बार यहां के चकर ना लगाए कम से कम तब तक ना लगाए जब तक CID वाले उसका पीछा नहीं छोड़ते अच्छी बात है सुनील अपना गिलास खाली करता हुआ बोला मैं उससे बात करूँगा शुक्रिया निहाल सिंग ने चैन की सांस ली एक-एक ड्रिंक और हो जाए? नहीं, सुनील उट खड़ा हुआ मुझे जाना है और सुनील वहां से विदा हो गया कलब से निकलने से पहले उसने देखा कि टोनी फिर स्टेज पर प्रकट हो चुका था अगले दिन सुनील को उमीद थी कि भारगव उससे संपर्ख सापित करेगा जब ऐसा ना हुआ तो सुनील ने उसके आफिस में फोन किया वहां से उसे मालुम हुआ कि वो आफिस नहीं आया था सुनील ने उसके फ्लैट पर फोन किया लेकिन उसे वहां से भी कोई उत्तर नहीं मिला कहां चला गया था वो? फिर सुनील को उसके कथिद दोस्ट प्राइवेट डिटेक्टिव महेश कुमार का खेया लाया उसने डायरेक्टरी में उसका नमबर देखकर उस पर फोन किया तुरंत उत्तर मिला महेश कुमार सुनील ने पूछा कौन बोल रहा है? सामने से पूछा गिया मेरा नाम सुनील है, मैं कैलाश भारगव का दोस्ट हूँ मैं महेश कुमार बोल रहा हूँ, क्या चाहते हो? तुम्हें कैलाश भारगव की कोई खोच खबर है क्या? मैं कल मिला था उससे आज मुलकात नहीं हुई उससे? नहीं पौन पर भी बात नहीं हुई क्या? नहीं यानि कि तुम्हें उसकी कोई खोच खबर नहीं? हाँ क्या तुम उसके लिए काम कर रहे हो? हाँ तो वो देर सवेर तुमसे संपर्ग जरूर स्थापित करेगा अगर वो तुमसे मिले तो उसे कहना कि वो जरूर जरूर मुझसे बात करे अच्छा सुनील ने फोन रख दिया शाम तक वो बलास के आफिस में व्यस रहा छुटी होने तक कैलाश भारगव का फोन ना आया अगले दिन भी उसे कैलाश भारगव की कोई खोच खबर ना लगी उसे अगले दिन भी जब वो पोर वत गायब ही रहा तो सुनील आशंकी थोव था उसने फिर उसके घर और आफिस पोन किया वो कही नहीं था उसके आफिस वालों ने बताया कि वे भी भारगव को तलाश कर रहे थे कहा चला गया था भारगव फिर दोपहर बाद जवाला प्रसाद बगोले की तरह सुनील के बलास के आफिस में सिर्थ एक छोटे से कैबिन में दाखिल हुआ वो कहा है सुनील आते ही वो कहर भरे स्वर में बोला कहा है कैलाश भारगव पोट गया है क्या वो बैठो जवाला प्रसाद दम तो लो अरे क्या दम लो दम तो मेरा निकला जा रहा है कहीं फराड तो नहीं हो गया तुम्हारा दोज तुम्हें कोई खोच कबर है उसकी पिछले दो दिनों से ते कोई खोच कबर नहीं है सुनील ने स्विकार किया हे भगवान क्या हो गया तुम यू मरे क्यों जा रहे हो सुनील ने पूछा अरे मेरे साथ सोमवार को उसने अदालत में पेश होना है आज शुक्रवार है और अभी तक मुझे उसकी हवा भी नहीं मिल रही अगर वो सोमवार सुभा अदालत में पेश ना हुआ तो मेरे एक लाख रुपे की नकत जमानत जब्त हो जाएगी मेरा एक लाख रुपे अडूबा जा रहा है और तुम पोछ रहे हो कि मैं मरा क्यों जा रहा हूँ सुनील मैंने तुम्हारे कहने पर उसकी जमानत भरी थी तुम्हें उसको कही से पैदा करो अरे वो खुदी आ जाएगा सुमवार की सुभा आने में अभी बहुत वक्त बाकी है लेकिन वो है कहां मुझे पता तो लगे और जिसका अभी तक पता नहीं लग रहा क्या गरेंटी है कि उसका सुमवार तक पता लग जाएगा सुनील मैं यूँ एक लाक रुपे का गच्चा खाने को तयार नहीं हूँ अगर मेरी रकम डूबी तो उसके सरासर जिम्मेदार तुम होगे अरे सुनो सुनो मैं कुछ नहीं सुनता तुम सुनो और उसकी तलाश करो उसको फॉरन तलाश करो सुमवार सुबह से पहले उसे जिन्दा या मुर्दा कहीं से भी खोद कर निकालो सुनेल स्थिती की घंबेरता से प्रभावित हुए बिना नहीं रह सका उसने टेलिफोन का रिसीवर उठाया और महेश कुमार को फोन किया उसके लाइन पर आ जाने पर उसने पूछा के लाश भारगव की कोई खबर लगी क्या कौन बोल रहे हो सुनेल देखो मेरा उससे फॉरन मिलना बहुत जरूरी है इस सिलसिले में अगर तुम मेरी कोई मदद कर सको तो बहुत महरबानी होगी तुम्हारी सौरी मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता लेकिन तुम उसके लिए काम कर रहे हो रिपोर्ट के लिए उसने तुम से तो जरूर संपर्थ थापित किया होगा नहीं किया कोई अंदाजा कि वो कहां हो सकता है कोई अंदाजा नहीं सुनील ने जुन्जला कर रिसेवर क्रेडिल पर पटक दिया महेश कुमार की बातों से उसे ऐसा लगा था कि वो कैलाश भारगव के बारे में जानता तो जरूर था लेकिन वो सुनील को कुछ नहीं बताना चाहता था सालत जो कुछ भी जानकारी रखता था वो उस पर साम की तरह कुंडली मार कर बैठा हुआ था कुछ पता लगा जुआला प्रसाद ने व्यग्र भाव से पूछा नहीं सुनील आश्वासन भरे स्वर में बोला लेकिन चिंता की कोई बात नहीं उसे मालूम है सोमबार सुभा उसने अदालत में पेश होना है वो पेश हो जाएगा लेकिन वो है कहां? जुआला प्रसाद ने आर्थ नात किया वो कहीं चुबा हुआ है जिन लोगों ने उसे फसाया है उनकी तलाश में वो चुपकर काम कर रहा है जुआला प्रसाद होसला रखो मैं भार्गव को खूब जानता हूँ वो फरार होने वाला आदमी नहीं अरे किने चुपकर तलाश करना रहा है वो? वो अकेला आदमी क्या कर सकता है? अगर जाली नोट बनाने वाले किसी गैंग ने उसे फसाया है तो वो अकेला उस पूरे गैंग का क्या बिगार लेगा? अकेला चना भार नहीं पोड़ सकता मेरे भाई उन लोगों को अगर भार्गव के इरादों का पता लग गया तो वो उसे मक्खी की तरह मसल कर रख देंगे और क्या पता उस अकल के अंदे का पहले ही ये अन्जाम हो चुका हो? क्या पता इस वक्त उसकी लाश किसी गटर में या समुदर में पड़ी हुई सड रही हो? वो आ जाएगा सुनील खोकले स्वर में बुला आ जाएगा जुआला प्रसाध हाथ नचा कर बुला तुम्हारे कहने भर से आ जाएगा दिपोर्टर साहब उसे ढूंडो उसे नहीं तो उसकी लाश को ढूंडो वरना भवानी कसम तुम्हारी खैर नहीं और वो जैसे हत गोले की तरह वहां पहुचा था वैसे ही वहां से कुछ कर गया सुनील चिंतापूर्ण मुद्रा बनाए पीछे बैठा रहा उसे भारगव पर बहुत गुसा आ रहा था उसे यूँ एका एक गायब नहीं हो जारा चाहिए था उसे अपनी कुछ तो खोच कबर सुनील को देनी चाहिए थी सुनील ने पुलिस को कंट्रोल रूम से पूश्टाच की वहां से उसे मालुम हुआ कि पुछले दो दिनों में ऐसी कोई भी लाश बरामत नहीं हुई थी जिसके कि कोई शिनात ना हो सकी हो और नाहीं गुमशुदा व्यक्तियों में कैलाश भारगव का नाम था सुनील और भी चिंदित हो उठा क्या कैलाश भारगव वाकई में फरार हो गया था क्या वो वाकई गुनागार था और अपने जमानत पर छूट जाने को या उसने अपने लिए फरार हो जाने के लिए सुनेरा मौका समझा था कहा था कैलाश भारगव रविवार की रात तक भी कैलाश भार्गप की कोई खोश खबर ना मिल सकी अगली सुबा उसे अदालत में पेश होना था रविवार की रात को सुनेल को बड़ी मुश्किल से नीन दाई रात की दो बजे टेलीफोन की बश्ती घंटी की आवाज सुन कर ही सुनील की नीन खुली उसने रिसीवर उठा कर कांग से लगाया तो उसके कांग में पुलिस इंस्पेक्टर प्रभु दयाल की आवाज पर वो हड़ बढ़ा कर उठ बैठा कैसे फोन किया इंस्पेक्टर सहब सुनील ने संशक स्वर में बोला तुम कैलाश भारगव के बारे में पूश्टाच कर रहे थे ना प्रभु दयाल बोला हाँ सुनील व्यग्र स्वर में बोला कुछ खबर लगी उसकी कुछ क्या पूरी खोच खबर लग गई है कहां है वो उसकी लाश उसके फ्लैट की किचन में पड़ी है क्या वो मर चुका है आप मत्या की है उसने मैं इस वक्त उसके फ्लैट से ही बोल रहा हूँ आप मत्या है हाँ उसने अपना सिर गैस के ओवन में रख कर गैस शालू कर दी थी फिर किसी प्रकार गैस आग पकड़ गई और एक गगन भेदी धमाके के साथ ओवन फट गया भारगव का सिर उसके कंदों पर से लगभग उड़ी गया था हमें लाश की शिनात के लिए तुम्हारी जरूरत है हे भगवान सुनील आतंकित स्वर में बोला मैं आ रहा हूँ वो अपने फ्लैट से निकला और एक टैक्सी पर सवार होकर पुलिस हैट क्वार्टर को रवाना हो गया सुनील भारगव की आत्मत्या की खबर सुनकर आतंकित तो हुआ ही था हैरान भी हुआ उसकी निगा में भारगव आत्मत्या कर लेने वाली किस्म का आदमी नहीं था आत्मत्या करना कायरों का काम था और भारगव कायर नहीं था वो भारगव के फ्लैट वाली इमारत के सामने टैक्सी से उत्रा उसने किराया चुकाया और लपकता हुआ उसके फ्लैट पर पहुंचा वहाँ कई लोग मौजूद थे रूही एक कोने में पड़ी एक कुर्सी पर खामोश बैठी थी टोनी उसके पीछे खड़ा था और उसने बड़े अधिकार और आश्वासन पूर्ण धंग से अपना एक हाग उसके कंधे पर रखा हुआ था इंस्पेक्टर प्रभुदेयाल कमरे के बीचों बीच CID अधिकारी रवन के साथ खड़ा बाते कर रहा था सुनील प्रभुदेयाल के समी पहुंचा कहां है वो? सुनील ने फंसे स्वर में पूछा प्रभुदेयाल ने किचन की और संकेत कर दिया सुनील किचन की चौकट तक पहुंचा किचन का बुरा हाल था गैस का विस्पोट इतना भयंकर हुआ था कि दिवारों से प्लास्चर उधर गया था और वहाँ पर मौझूद सारा सामान चकना चूर हो गया था फर्ष पर पड़े हुए कबार के बीच में लाश पड़ी थी सुनील को उसके कंदों के ऊपर एक मास का लोथड़ा सा दिखाई दिया सुनील ने एक जोर की उपकाई ली और लाश की तरफ से आंखे फेर ली इस हालत में मैं लाश की कैसे शिनात कर सकता हूँ सुनील बोला अब इसकी जरूरत नहीं प्रभु दयाल बोला तुमसे पहले मिसिस भारगव यहां पहुँच गई थी वो अपने पती को तुमसे बहतर जानती है उन्होंने लाश की शिनात कर दी है लेकिन कैसे सुनील बोला उसका चहरा तो उसकी बाई टांग देखो उसकी बाई टांग पर घुटने से उपर एक काला सा निशान है जिसे मिसिस भारगव खोँप पहचानती है सुनील ने रूही की तरफ देखा रूही का चहरा एक दम भाग हीन था प्रभु देयाल तनिक आगे बढ़ा और रूही के सामने जा खड़ा हुआ आप कहती हैं वो बोला कि आप अपने पती के साथ यहां नहीं रहती थी जी हाँ रूही धीरे से बोली और आप अपने पती से तलाक हासिल करने की कोशिश कर रही थी जी हाँ लेकिन मेरा पती तलाक में बहुत अडंगे लगा रहा था प्रभु देयाल ने एक कुर्ती निकार टोनी पर डाली और बोला अपने पती से तलाक हासिल हो जाने के बार आप टोनी से शादी करने का इरादा रखती थी क्या ये कोई रास की बात नहीं है इंस्पेक्टर टोनी कठिन स्वर में बोला हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं इस बात की खबर सारी दुनिया को है अगर कैलाश भारगव तलाक में खाम खा के अडंगे ना अडाता होता तो हम कप के शादी कर चुके होतें ठीक है ठीक है प्रभु दयाल बोला ताव खानी की जरूरत नहीं है और फिर CID आफिसर रमन के मूँ से आप सुन ही चुके हैं कि कैलाश जाली नोट चापने वाले एक गिरो से तालुक रखता था वो जाली नोटों के साथ रंगे हातों पकड़ा गया था और इस सिलसिले में अडालत में उस पर मुकदमा भी चल रहा है वो इससे नावा किव नहीं था कि वो किस बुरी तरह फस चुका था उसको अडालत लंबी सजा सुना सकती थी और वो जेल जाने के खयास से भयभीत था उसकी बीवी उसे पहले ही छोड़ कर जा चुकी थी उसके सामने कोई भविश्य नहीं था ऐसे आदमी का पस्त हो जाना कोई बड़ी बात नहीं पस्ति के इस आलम में अगर उसने आप मत्या कर ली तो इसमें हैरानी की कौन सी बात है कोई बात नहीं प्रभु दयाल बोला मिसिस भारगफ इस वक्त बहुत परिशान है पुलिस को जितना सैयोग देना मुम्किन था ये दे चुकी है अब अगर आप इजासत दे तो इन्हें यहां से ले जाओं सुनील ने रूही की तरफ देखा कम से कम उसे रूही के चेहरे पर कोई परिशानी ना दिखाई दी सुनील को तो वे वैसे ही इतमिनान से वहां बैठी लगी जैसे कि वो फोर्स चार क्लब में बैठती थी शीक है प्रभु दयाल बोला अगर ये जाना चाहती है तो जा सकती है रूही अपनी कुर्सी से उट खड़ी हुई तोनी के बड़े ततपर ढंक से उसकी कोहनी के पास से बात थाम ली और उसे फ्लैट से बाहर को ले चला रमन ने असहाई भाव से गहरी सांस ली और बोला मैं उमीद कर रहा था कि हमें कैलाश भारगव से जाली नोट चापने के दंदे में उसके साथ शरी और लोगों की खोच कबर लगेगी हम उससे कुछ पूछी नहीं पाए कि इसने आख मत्या कर ली वो सुनील की तरफ घूमा तुम उसके दोस्त थे उसकी किसी बात से या उसके किसी एक्शन से तुमें ऐसा कोई इशारा नहीं मिला कि वो जाली नोटों का धंदा करता था नहीं सुनील बोला और प्रभु मैं तुम से एक बात कहना चाहता हूँ कैसी बात प्रभु देयाल गौर से उसके गंभी चेहरे को देखता हुआ बोला किचन में पड़ी लाश कैलाश भारगव की नहीं है क्या मैं ठीक कह रहा हूँ लेकिन उसकी बीवी ने उसकी शिनाक की है वो जूट बोल रही है मैं कैलाश भारगव को बहुत पुराना जानता हूँ वो मेरे साथ टैनिस खेला करता था और कलब में गेम के बाद हम कई बार एक ही शौवर में इकठे नहाए हैं इंस्पेक्टर सहब मुझे खोब याद है कि उसकी बाई टांग पर जैसा कोई काला निशान नहीं था जैसा की लाश की टांग पर देखकर रूही ने उसे अपने पती की लाश बताया है प्रभु देयाल सोच में पढ़ गया अगर भीतर पड़ी लाश कैलाश भारगव की नहीं है रमन बोला तो इसका मतलब है कि किसी ने जान बुश कर ऐसी स्टेज सेट की है कि लाश कैलाश भारगव की समझी जाए किसी ने क्या प्रभु देयाल बुला ऐसा जरूर कैलाश भारगव ने किया होगा उसने पुलिस का ध्यान अपनी और से हटाने के लिए ही ये चाल चली मालूम होती है वो चाहता होगा कि हम उसे मरा समझ ले और केस क्लोस कर दे भीतर पड़ी लाश के साथ भारगव का कोई रिष्टा हो ऐसा मुझे मुम्किन नहीं लगता भारगव एक छोटे अपराद से बशने के लिए इतना बड़ा अपराद नहीं कर सकता सुनीन ने कहा वो कतले नहीं कर सकता प्रभू मुझे पूरा विश्वास है कि भीतर किचन में मरे पड़े आदमी का कातिल कैलाश भारगव नहीं प्रभू तुम्हें इस आदमी के कातिल का पता लगाना चाहिए लेकिन लाश के जिस्म पर कपड़े तो कैलाश भारगव के है ये बात निर्विवाद रोप से साबित हो चुकी है कि वो कपड़े कैलाश भारगव के है मुम्किन है कतल से पहले मरने वाले को कैलाश भारगव के कपड़े जबरदस्ती पहनाई गए हो बड़े साधन होते हैं देर सवेर तुम्हें पता लग कर रहेगा लेकिन अगर लाश के लाश भारगव की नहीं है तो उसकी भीवी ने जूट क्यों मोला उसने शिनाक्त में लाश को अपने पती की लाश क्यों बताया ये तो वही जाने क्या पता उस खूप सुरत चेहरे के पीछे कौन से खतरनाक इलादे चुपे हुए हैं प्रभु दयाल खामोश रहा अब मुझे इजाज़त है सुनील बोला कल सुबा कैलाश भारगव के चकर में मैंने अदालत में भी जाना है तुम्हें उम्मीद है कि कल सुबा वो अदालत में पेश हो जाएगा प्रभु द साथ कौन हाँ उसने कैलाश भारगव की एक लाक रुपे की नकट जमानत भरी हुई है ओ ठीक है बंदा चला प्रभु दयाल ने सहमती में सिर हिला दिया सुनील इमारत से बाहर निकलाया और वापिस अपने फ्लैट पर पहुंचा बाकी की तमाम रात बड़े बड़े डरा अंखों के सामने केलाश भारगव की सूरत उभर आती थी, पिर उसकी सूरत का स्थान वुक्षत विक्षत सिरवाली लाश ले ले लेती थी, जो उसने कैलाश भारगव के फ्लैट की किचन के फरष पर पड़ी देखी थी कभी उसे दिखाई देता था कि रूही कैलाश भारगव की चिता के सामने खड़ी कोई मातमी गीत गा रही थी और उसके पीछे कड़ा टोनी प्यानो अकॉर्डियन पर कोई रूही के गीत से ही मिलते जुलती मातमी धुन बजा रहा था उसने नीन में ही अपने सिर को जटका तो वो द्रिश्य गायब हो गया और उसके सान पर सुनील के मानस पतल पर जुलापरसाद का चेहरा उबरा उसे दिखाई दिया कि जुआला प्रसाद अदालत में जोर जोर से अठास कर रहा था और एक विशाल सूट केस में केलाश भारगव के शरीर का एक एक अंग बारी बारी निकाल कर जच के सामने पेश कर रहा था अगली सुभा केलाश भारगव अदालत में पेश ना हुआ वो अदालत की इमारत में कहीं भी सुनिल को दिखाई ना दिया फिर जच के आदेश पर अदालत में केलाश भारगव के स्थान पर उसके जामिन जुआला प्रसाद को पेश होना पड़ा जश ने उसे कहा कि या तो वो अभियुक्ट को अदालत में पेश करे या फिर वो उसकी जमानत की रकम की जबती का हुकम सुना देगा जुआला प्रसाद जद से संबोधित हुआ Your Honor, मुझे खेद है कि अभियुक्ट का अदालत में पेश हो पाना संभव नहीं है अभियुक्ट की कल रात मौत हो गई है उसने आत्मत्या कर ली है और उसकी लाश इस वक्त मौर्ग में मौझूद है मौझूदा हालत में क्यूंकि अब जमानत की जरूरत नहीं रह गई है इसलिए मैं दर्खवास करता हूँ कि मेरी जमानत की रकम मुझे वापिस दिल्वा देने का हुकम सुना दिया जाए ये गलत बयानी है योर ओनर सरकारी वकील एका एक बोल पड़ा इनका ख्याल गलत है कि अभियुक्ट की मौत हो चुकी है कल रात पहले लाश की शिननाक ठीक से नहीं हो पाई थी इसलिए लाश को कैलाश भारगव की लाश समझ लिया गया था लेकिन अब पुलिस को पूरा विश्वास हो चुका है कि कल रात जिस आदमी की लाश बरामद होई थी वो कैलाश भारगव नहीं था कहने का मतलब ये है Your Honor कि कैलाश भारगव जिन्दा है और अदालत में पेश नहीं हो पाया है मेरे ख्याल से वो परार हो गया है इसलिए मैं अदालत से दर्ख्वास करता हूँ कि उसकी जमानत जब्द कर ली जाए Your Honor बद हवास हाल जुआला प्रसाद ने आर्थनात किया ये बात अभी निर्विवाद रूप से स्थापित नहीं की गई है कि वो लाश कैलाश भारगव की नहीं कैलाश भारगव की पत्नी ने खुद लाश की शिनात की है और कहा है कि लाश उसके पती की है लेकिन Your Honor सरकारी वकील बोला सुनील नाम के एक अन्य गवाव ने जो की कैलाश भारगव का पुराना दोस्ती है सिती से उसके उतना ही करीब था जितना की उसकी पत्नी शिनात नहीं की है उसके कतना नुसार लाश कैलाश भारगव की नहीं है जज ने जमानत जब्त किये जाने का हुकम सुना दिया जुआला प्रसाद की दाद परियाद की कोई सुनवाई ना हुई वो अपनी तकदीर को कोस्ता और सुनील को हजार हजार गालियां देता हुआ वहां से कूच कर गया सुनील भी अदालत से बाहर निकलाया उसने एक पब्लिक कॉल से पुलिस हैट क्वार्टर फोन किया प्रभु देयाल के पुछने पर उसने बताया कि कैलाश भारगव अदालत में पेश नहीं हुआ था फिर उसने पूछा पोस्त मार्टम की रिपोर्ट आई किया हाँ प्रभु देयाल का गंभेश द्वर सुनाई दिया तुम्हारा खयाल सही निकला है सुनील ये आत्मत्या का केस नहीं मरने वाले के फेपरों में से बहुत कम गैस बरामद हुई है डॉक्टर का कहना है कि पहले उसकी एक भिशन प्रहार द्वारा चेतना हिन कर दिया गया था और फिर उसका सिर ओवन में जबरं धकेल कर गैस खोल दी गई थी लेकिन डॉक्टर का कहना है कि वो गैस का विसपोर्ट होने से पहले ही मत चुका था पता चला वो कौन था सुनील ने पूछा अभी नहीं लेकिन ये अब निर्विवाद रोप से स्थापित हो चुका है कि वो कैलाश भारगव नहीं था ओ, सुनील बोला उसने प्रभु देयाल का शुक्रिया अदा किया और फोन बंद कर दिया अब अगला कदम प्राइविट जासूस महेश कुमार से मुलाकात का था सुनील एक टैक्सी पर सवार होकर मैजिस्टिक सर्कल पहुँचा वहां की एक कई मनजिला इमारत की चौथी मनजिल पर महेश कुमार का छोटा सा ओफिस था वहां से उसे मालुम हुआ था कि महेश कुमार सुभा से ना खुद आफिस आया था और ना ही उसकी कोई खोज ख़बर आई थी जबकि साधारन तया जब वो आफिस में नहीं आता था तो फोन जरूर करता था मुम्किन था कि वो काफी अस्वस्थ हो और घर पर ही हो सुनील ने उसके घर का पता हासिल किया और दफ्तर कूच कर गया वो धर्म पुरे में रहता था सुनील धर्म पुरे पहुंचा एक इमारत की तीन मंजिर चड़ कर वो महेश कुमार के फ्लैट पर पहुंचा उसने फ्लैट की घंटी बजाई लेकिन भीतर से कोई जवाब नहीं आया उसने दर्वाजे को धक्का दिया तो खुला पाया वो भीतर दाखिल हुआ वो एक बहतरिन सा फ्लैट था उसने महेश कुमार को नाम लेकर पुकारा कोई उत्तर ना मिला सुनील सारे फ्लैट में फिर गया फ्लैट उजार पड़ा था कहीं कोई नहीं था वो वहाँ से लौटने ही वाला था कि एका एक बैठक में रखे टेलिफोन की घंटी बज उठी सुनील पहले तो फोन के पास खामोश खड़ा रहा फिर उसने रिसैवर उठा कर कांत से लगा लिया और माउथ पेस में मूँ लगा कर खर-खराती आवाज में कुछ बुद्बुदाया दूसरी और से उसे जो आवाज सुनाई दी उसे सुनकर उसका हाथ रिसीवर पर कस गया वो आवाज उसकी जानी पहचानी थी आवाज में गुसे का पुट था महेश कुमार आज सुभर तुम मुझसे मिलने आने वाले थे तुम आई क्यों नहीं मैं व्यस था सुरील घर घराती आवाज में बुद्धधाया मेरे काम से ज्यादा कोई काम तुम्हारे लिए ज़रूरी नहीं है मैं आज ही ये बखेडा निप्ता हुआ देखना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि तुम पौरण इस नगर से बाहर कहीं कूच कर जाओ तुम कहीं भी जाओ, तुम्हारे रहन सहन, मौज मेले का सारा खर्चा मैं दूँगा समझ गए? एक शन खामोशी रही, फिर एका एक बड़ी गंधीर और अर्थपुन हो उठी वैसे तुम भी अपने दोस्त की तरह जल समाधी लेना चाहते हो, तो मर्दी तुम्हारी नहीं, सुनील बोला, समझदार आदमी हो, 20 मिनट के अंदर-अंदर मेरे पास पहुंचाओ, महेश कुमार, वरना अंजाम वही होगा, जो तुम्हारे दोस्त का हो चुका है संबंद विच्चेद हो गया, सुनील ने धीरे से रिसीवर यथा स्थान पर रग दिया, उसका दिल बड़ी जोर से धड़कने लगा था, अब सारी कहानी उसकी समझ में आती जा रही थी, अब रहस्य पर से पर्दा उठता जा रहा था उसे एक फोन कॉल ने सुनील को सारी कहानी समझा दी थी, सुनील ने रिसीवर फिर उठा लिया और प्रभु देयाल को फोन किया प्रभु, संबंद स्थापित होने पर सुनील बोला, मैं अच्छा हुआ तुम्हारा फोन आ गया, तुम्हारी जानकारी के लिए लाश की शिनात्थ हो गई है अच्छा, कौन है वो? महेश कुमार नामक एक प्राइविट जासूस, हमारे रिकॉर्ड में मौझूद उंगलियों के निशान से सथा लाश की उंगलियों के निशान से ही हमें पता लगा है कि मरने वाला कौन था ओ, तुमने फोन कैसे किया था? प्रबु देयाल ने पूछा, तुम क्या कहने जा रहे थे? मैं ये कहना चाता था कि जाली नोटों के भुकतार के चकर में जो कहानी फोर स्टार कलब से शुरू हुई थी, वो वही खत्म होने वाली है क्या तुम मुझे वहाँ मिल सकते हो? लेकिन कहानी क्या है? वो मैं मुलाकात पर बताऊंगा ठीक है, मैं एक घंटे में वही पहुँशता हूँ ओके, लेकिन कोशिश इससे जल्दी पहुँशने की करना अच्छा, सुनीन ने संबंद विच्छेथ किया और फिर जुआला प्रसाथ का नंबर डाइल किया सुनील की आवाज सुनते ही, वो सुनील को गालिया बक्रे लगा सुनील ने बड़ी मुश्किल से उसे चुप कर आया और बोला जुआला प्रसाथ, कम से कम ये तो सुन लो कि मैंने तुम्हें फोन क्यूं किया है? बको, मैं तुम्हारा जमानत वाला एक राक रुपया डूबने से बचा सकता हूँ वो तुरंद गंभीर हो गिया, कैसे? उसने पूछा मैं बीस मिनट में फोर चार कलब में पहुँच रहा हूँ, तुम भी फोरन पहुँचो कैसे का जवाब तुम्हें वही मिलेगा? और सुनील ने उसे दुबारा बोलने का मौका दिये बिना संबंद विच्छेद कर दिया उसने ज्वाला प्रसाथ को लाक रुपया वापिस दिलवाने की उम्मीद दिलवाई थी लेकिन उसे ये नहीं बताया था कि इसी चक्कर में वो जेल भी पहुँचने वाला था पैसे के लालश ने ज्वाला प्रसाथ को पर लगा दिये थे सुनील के कलब पहुँचने से पहले ही वो वहां मौझूद था वो बाहरी खड़ा सुनील का इंतिजार कर रहा था सुनील के टैक्सी से उतरते ही वो लपक कर उसके पास पहुँच गया और उत्तेजित स्वर में बोला क्या चक्कर है सुनील मेरा रुपया भीतर चलो सुनील बोला सब बताता हूँ दोनों भीतर दाखिल हुए उस वक्त कलब उजार पड़ा था कुर्सियां मेजों के उपर पड़ी थी और अभी अभी धोया गया होने की वज़ा से पर्च गिला था स्चेज पर अपने बैंड के अन्य सदस्यों के साथ टौनी मौजूद था और किसी नई धुन के रहर्सल में मगन था एक और एक कुर्सी पर बैल बॉटम और हाई नेक का पुलोवर पहने रूही बैठी थी निहाल सिंग स्चेज के समीप की एक मेज पर बैठा हुआ था और रहर्सल पर गौर कर रहा था समीप आते कदमों की आहट सुन कर उसने गर्दन घुमाई और सुनील और ज्वाला प्रसात को देखा वो हड़ बढ़ाया और उठकर खड़ा हो गया उसने आगे बढ़कर दोनों को रोपने की कोशिश की और तनिक नर्वस भाव से बोला क्या बात है क्या चाहते हो तुम लोग देख नहीं रहे हो इस वक्त हम व्यस्त है जरा अपने आफिस में चलो निहाल सिंग सुनील गंभीर स्वर में बोला नहीं वो बोला इस वक्त नहीं रात को आना इस वक्त में और उसने व्याकुल भाव से दर्वाजे की तरफ देखा क्या बात है निहाल सिंग सुनील उसे घूरता हुआ बोला क्या कोई खास आदमी आने वाला है खास आदमी उसनी अपने होंटों पर जुबान फेरी नहीं नहीं तो वो नहीं आएगा कौन कौन नहीं आएगा वही जिसका तुम इंतिजार कर रहे हो किसका महेश कुमार का वो मर चुका है निहाल सिंग ने थूप निगली उसने कुछ कहने की कोशिश की लेकिन बोल ना फूटा फिर बड़ी मेहनत से उसने अपने आप पर काबू पाया और बुला क्या कह रहे हो तुम अपने आफिस में चलो बताता हूँ और अपने बैंड मास्चर और अपनी कोयल को भी वहाँ बुला लो निहाल सिंग ने पहले विरोध करना चाहा लेकिन फिर इरादा बदल दिया उसने टोनी और रूही को अपने साथ आने के लिए कहा सब निहाल सिंग के आफिस में पहुँचे अब बोलो निहाल सिंग बोला क्या कहना चाहते हो सुनील ने एक गहरी सांस ली और बोला मेरा एक दोस्त था जिसका नाम कैलाश भारगव था कैलाश भारगव तुम्हारी सिंगर रूही का पती था जो कि अपने पती से तलाग चाहती थी लेकिन कानूनी पेच्छिगिया से कुछ ऐसी थी कि कैलाश भारगव के सेयोग के बिना रूही को तलाग हासिल नहीं हो सकता था कैलाश भारगव को रूही से कोई महबद बाकी नहीं रही थी लेकिन वो रूही से किनारा करके रूही को ताजी ताजी हासिल हुई दौलत से भी किनारा नहीं करना चाहता था इसलिए वो रूही को आजादी देने की कोई मुनासिब कीमत हासिल किये बिना तलाक के लिए राजी नहीं हो रहा था रूही टोनी से शादी करना चाहती थी, जो कि अपने पहले पती से तलाक हासिल किये बिना हो नहीं सकती थी टोनी शादी के लिए इसलिए उतावला हो रहा था, क्योंकि वो जल्दी से जल्दी रूही की दौलत पर अपने दांत गड़ाना चाहता था जूट, सौरी चिलाया, मैं रूही से महबबत करता हूँ, इसकी दौलत से नहीं, इसकी दौलत का मेरी महबबत से कोई वास्ता नहीं एक मिनट के लिए बहस के लिए मान लो कि तुम्हारी निगा रूही की दौलत पर भी थी रूही की दौलत तुम्हें रूही को हासिल किये बिना नहीं मिल सकती थी और रूही को हासिल करने में अडंगा बना खड़ा था कैलाश भारगव इस सडंगे को दूर करने के लिए तुमने एक योशना बनाई और उस योशना को कारे रूप में परिनत करने के लिए तुमने निहाल सिंग की मदद मांगी निहाल सिंग के वर कलब ही नहीं चला रहा, कलब के माध्यम से धेरो जाली नोट भी चला रहा था लोग यहां मौच मेले के लिए आते थे, कई लोग निहाल सिंग को चेक देकर नकद नोट हासिल किया करते थे निहाल सिंग उन लोगों पर जाली नोट थोप देता था जिनकी तरफ तरंग में किसी का ध्यान नहीं जाता था सुनील ने निहाल सिंग की तरफ देखा वो बहुत आंदोलित सा बैठा था लेकिन खामोश था टोनी सुनील आगे बड़ा निहाल सिंग तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हो गया वैसे तुम्हारी मदद करने में इसका अपना ही स्वार्ट था CID वालों की निगा इसकी कलब पर लग गई थी और वो चाहता था कि जाली नोटों के मामले में किसी प्रकार CID वालों का ध्यान उसकी तरफ ना जाए तुम दोनों की स्वार्ट सिद्धी एक ही बली के बकरे से हो सकती थी और वो बली का बकरा था कैलाश भारगव निहाल सिंग तुमने ऐसा इंतिजाम किया CID वालों को ऐसा लगे कि कलब में जाली नोट कैलाश भारगव चला रहा था वो यहां अक्सर आता था इसलिए कुछ जाली नोट उस पर ठोपना तुम्हारे लिए कठिन काम नहीं था तुमने वेटर द्वारा लाए कैलाश भारगव के असली नोटों को जाली नोटों में बदल दिया और उस बेचारे को फस्वा दिया जब शुरू में कैलाश भारगव ने कहा था कि जाली नोटों के चक्कर में किसी ने उसे फस्वाया था तो मुझे उसकी बात पर विश्वास था लेकिन बात में जब उसके फ्लैट की तलाशी में 20,000 के जाली नोट बराबद हो गए तो उस पर विश्वास हिल गया सुनील ने रूही की तरफ देखा और बुला मैडम तुम्हारे लिए फ्लैट में 20,000 के जाली नोट प्लांट कर देना मामूली काम था तुम उस फ्लैट में रहती रही थी इसलिए उसकी चाबी तुम्हारे पाक थी निहाल सिंग ने तुम्हें जाली नोट दिये जिने कि तुम चुप चाप अपने पती के फ्लैट में छुपा आई उन जाली नोटों की पुलिस द्वारा बराम दी के बाद तुम्हारा काम असान हो जाने वाला था जाली नोटों के चक्कर में तुम्हारे पती को सजा हो जाती और फिर तुम्हें बड़ी सहूलियत से तलाख हासिल हो जाता स्कीम बड़ी शांदार थी लेकिन इसमें एक ही नुक्स था तुम्हारा पती ना केवल ने डोश था बलकि वो भाम भी गया था कि असल में उसके खिलाब क्या कूछ चक्र रचा जा रहा था अपने संदे की पुष्टी के लिए उसने अपने एक मित्र प्राइवेट जासूस की सेवाएं प्राप्त की सुनील फिर निहाल सिंग की तरफ घूमा निहाल सिंग तुम्हें कैलाश भारगव से ऐसी हुश्यारी की उमीद नहीं थी जब तुम्हें ये अनुभव हुआ कि वो तो तुम्हारा भांडा फोर्णे की फिलाक में था तो तुम घबरा गए उस मुसीबत से निकलने का तुम्हारे पास एक तरीका था और वो था कैलाश भारगव का खात्मा तुम्हें न केवल उसे खत्म करना था बल्कि तुम्हारे लिए उसकी लाश को गायब कर देना भी जरूरी था ऐसा तुम्हारे लिए दो वजों से जरूरी था एक तो तुम ये नहीं चाहते थे कि पुलिस द्वारा उस कतल की तफ्तीश हो दूसरे लाश गायब हो जाने से वो पराट समझा जाता और जाली नोटों के मामले में C.I.D. वालों का सारा ध्यान उसी की तरफ लगा रहता और किसी को तुम्हारी कलब की टोह लेने का ख्याल भी ना आता तब तक निहाल सिंग का सारा चेहरा पसीने से नहा गया था और उसकी आँखों में बद हवासी की चाया तैर आई थी निहाल सिंग सुनेल फिर बोला तुमने कैलाश भारगव का कतल करवा दिया और उसकी लाश समुद्र में फिकवा दी आज तुमने अपनी तरफ से जो फोन महेश कुमार को उसके घर पर किया था वो वास्तव में मैंने सुना था मैंने महेश कुमार बनकर तुमसे बात की थी निहाल सिंग मैंने फोन पर तुम्हारी आवाज फोरण पहचान ली थी तुमने महेश कुमार से टेलिफन पर पूछा था कि क्या वो भी अपने दोस्त की तरह जल समाधी लेना चाहता था मैं तभी समझ गया था कि कैलाश भारगफ की लाश को वजन बांद कर समुद्र में डुबो दिया गया था फिर तुमने अपने आदमियों को कैलाश भारगफ के फ्लैट पर ये देखने के लिए भेजा कि वो अपने पीछे ऐसा कुछ तो नहीं छोड़ गया था जो तुम्हारे लिए खतरनाक साबित हो सकता वहाँ तुम्हारे आदमियों के लिए एक नई मुसीबत आन खड़ी हुई थी अभी तुम्हारे आदमी फ्लैट में ही थे कि वहाँ उपर से महेश कुमार आ गया तुम्हारे आदमियों ने महेश कुमार पर किसी भारी चीज का वार करके उसे मार डाला लेकिन तुम्हारी तरफ से उन्हें ऐसा कोई निर्देश नहीं था इसलिए उन्होंने इस कतल के बारे में तुम्हें बताया नहीं लेकिन हकीकत अगर तुम्हारे आदमी ये बात तुम्हें बता देते तो तुम उन्हों पर खफा होने के स्थान पर शायद उन्हें शाबाशी देते बोनस देते, क्योंकि तब तक महिश कुमार भी तुम्हारे जाली नोटों के रैकेट के बारे में कुछ अपनी खोजबीन द्वारा और कुछ कैलाश भारगव से हासिल हुई जानकारी के द्वारा काफी कुछ जान गया था इसलिए जब कैलाश भारगव एका एक गायब हो गया तो उसको असलियत का बाखूबी अंदाजा हो गया वो तुम्हारे पास पहुंचा उसने तुम्हें बताया कि वो क्या जानता था और तुम पैसे द्वारा उसका मुँ बंद करने को तयार हो गए आज सुबह वो तुम्हारे पास आने वाला था पुलिस का ध्यान उसकी और आकरशी थोड़े से पहले ही तुम उसे कहीं खिसका देना चाहते थे और यहीं तुम दोनों में फैसला हुआ था तुम उसे खूब रुपया दोगे उसके और भी तमाम खर्चे उठाओगे और बदले में वो राज लगट छोड़ कर कहीं चला जाएगा आज जब वो अपने वादे के मुताबिक यह ना पहुंचा तो तुमने उसके घर उसे फोन किया जो की इत्तिफाक से मैंने सुना मैंने तुमारी आवास पहचान ली और तुमारे मूँ से निकली कई बातों ने मुझे सारी कहानी भी समझा दी निहा सिंग कतल चाहे तुमने अपने हाथों नहीं किया लेकिन कतल करवाई तुम ही नहीं है इसलिए तुम भी उसी सजा के हगतार हो जिसका की असली कातिल और तुम अभी इतनी देश से खामोश बैठा ज्वाला प्रसाद एका एक बोल पड़ा लेकिन इन बातों से मेरा क्या वास्ता सुनील मुझे तो तुमने खामखा यहां बुलाया मैं जाता हूँ और वो उटकर दर्वाजे की और बढ़ा रुख जाओ ज्वाला प्रसाद सुनील कठोर स्वर में बोला तुम्हारा भी पूरा वास्ता है इन बातों से वो ठिटका घूमा और हैरानी से बोला मेरा हाँ तुम्हारा जब से कैलाश भारगव गायब हुआ तब से अपनी लाख रुपए की जमानत की फिक्र में तुम्हारा दम निकला जा रहा था तुम जरायम पेशा लोगों से काफी संपर्क रखते हो इसलिए शायद किसी तरह तुम्हारे कानों में भड़क पड़ गई थी कि कैलाश भारगव बढ़ चुका था और समुद्र की तेह में पहुँँच चुका था लेकिन जब तक तुम ये बात साबित करके ना दिखाते तब तक तुम अपने जमानत नहीं बचा सकते थे जब मैंने महेश कुमार से बात की थी उस वक्त तुम मेरे साथ थे बाद में तुम इस उम्मीद में उसके चक्कर में पड़े कि शायद वो ऐसा कोई नुसका बर्ग तुमें बता सके जो कि ये स्थापित कर सके कि कैलाश भारगव मर चुका था और उसकी लाश बरामद होना मुम्किन नहीं था सुनील ये अधिकत्तर बाते अनुमान से कह रहा था लेकिन ज्वाला प्रसाथ की सूरत बता रही थी कि उसके अंधेरे में चलाए तीर निशाने पर बैठ रहे थे तुम महेश कुमार का पीछा करते हुए उसके पीछे पीछे कैलाश भारगव के फ्लैट पर पहुँच गए वो फ्लैट के भीतर चला गया और तुम बाहर खड़े उसके वापिस लोटने का इंतजार करते रहे लेकिन जब वो काफी देर तक वापिस ना लोटा तो तुम भी कैलाश भारगव के फ्लैट में घुसे तब तक निहाश सिंग के आदमी महेश कुमार का पुलंदा बांग कर वहां से फूट चुके थे फ्लैट में तुमने महेश को मरा हुआ या मरे जैसी हालत में पाया उच्छन तुमने फौरण एक फैसला किया महेश कुमार और कैलाश भारगव मोटे तोर पर कद और बनावट में एक जैसे थे तुमने महेश कुमार के कपड़े उतारे और फ्लैट में मौझूद कैलाश भारगव के कपड़ों में से मुनासिप कपड़े चांट कर महेश कुमार को पहना दिए फिर तुमने उसे किचन में ले जाकर उसका सिर गैस के ओवन में रखा गैस शालू की और जब काफी गैस निकल चुकी तो गैस को आग लगा दी एक जोर का विस्पोर्ट हुआ और ओवन में रखे महेश कुमार के चेहरे के पर खचे उड़ गई अब समझा ये जाता कि गैस के उस दुरगटना में मरने वाला आदमी के लाश भारगव था और इस प्रकार तुम्हारी जमानत की रकम बच जाती सिलसिला थोड़ा खतरनाक था लेकिन करने लायक था और फिर अपना एक लाख रुपया बचाने के लिए तुम्हें थोड़ा बहुत खतरा उठाने में कोई अतराज नहीं था जुआला प्रसाथ के चेहरे पर एक एक हवाईया उनने लगी जुआला प्रसाथ तुम्हारी अकल खराब हो गई थी जो तुमने ये सोच लिया था कि इतना बड़ा स्टन्ट मार कर तुम बचे रह सकते थे वो खामोश रहा बैसे तुम्हारी तकदीर अच्छी थी इस सारे सिलसले में एक अप्रत्याशित मदद तुम्हें खामका मिल गई थी सुनील ने रूही की तरफ देखा मैडम जी से रूही ने सिर उठा कर सुनील की तरफ देखा लेकिन उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं आया मैडम सुनील बोला तुम्हें मालूम था कि लाश तुम्हारे पती की नहीं थी फिर भी तुमने लाश की शिनाक्त अपने पती के रूप में की क्योंकि वास्तम में क्यलाश भारगव गायब था जब एक गायब आदमी का कोई अतापता ना मिलता तो कानूनी तोर से साथ साल तक वो आदमी फिर भी अपनी पत्नी का पती रहता है अगर वो साथ साल तक प्रकट नहीं होता तो उसे मरा मान लिया जाता है और तब पत्नी को उसकी आजादी हासिल हो सकती है तुमें निश्चे ही ये कानूनी मुक्ता मालूम था तोरी से शादी करने के लिए अभी तुम साथ साल इंतजार करो ये तो कभी हो ही नहीं सकता था इसलिए तुमने किचन में पड़ी उस लाश को अपने पती की लाश बता दिया ताकि हाथ के हाथ तुम विद्वा करार दे दी जाओ और फिर कभी भी तोरी से शादी करने के लिए आजाद हो जाओ ओके ओके लाश की शिदनास में मेरे से गलती हो गई फिर आपत क्या आ गई रूही तबत कर बोली गलती इंसान से ही होती है तुमसे गलती नहीं हुई सुनील बोला तुमने जो किया सोच सबशकर किया और फिर तुम तो बस बस एका एक निहाल सिंग करकश स्वर में बोल पड़ा बहुत बाते हो चुकी सुनील ने उसकी तरफ देखा उसे नहाल सिंग के हाथ में रिवॉल्वर दिखाई दी साहबान नहाल सिंग पटी सी आवास में बोला जो कुछ भी हुआ है उसमें सुनील के इलावा हम सब बराबर हिस्सेदार है हम सभी की गर्दन किसी ना किसी रूप में ऐसी फसी हुई है कि हमें हवालात का मूद देखना पड़ सकता है यहां सुनील ही एक इकलोता आदमी है जो हमें कानून के शिकंजे में फसवा सकता है अगर ये ना रहे तो हम सब सुरक्षित है आजाद है बोलिए क्या राय है आप लोगों की साहबान सुनील उच स्वर में बोला इसकी बातों पर बत चाहिए आप लोगों ने छोटे मोटे गुना किये हैं लेकिन ये आदमी हत्यारा है इसका गुना बहुत बड़ा है ये जानता है कि ये पकड़ा गया तो सीधा फांसी के फंदे पर जाकर लटकेगा लेकिन आप लोगों ने नहायत मामुली सजाओं के बराबर के काम किये हैं इसलिए इसके बड़े गुना में आप लोग अपने आप को बराबर का हिस्सेदार ना बनाए लेकिन ज्वाला प्रसाद को शायद अपना कैसा भी गुना कबूल करने से एतरास था गोली चलाओ नेहा सी वो फुस-फुसाया इस आदमी का एक शण भी और जिन्दा रहना ठीक नही सुनील ने देखा टोनी का चेहरा कागस जैसा सफेद हो चुका था लेकिन रूही अभी भी पत्थर की प्रतिमा की तरह बैठी हुई थी तेहाल सिंग ने रिवॉल्वर वाला हाथ उंचा किया और बोला तोनी तुम बाहर जाकर अपना बैंट शुरू करो कोई इतने शोर वाली धुन बजाओ कि उसमें गोली की आवाज दब जाए तोनी भारी कदमों से दर्वाजे की और बढ़ा उसने दर्वाजा खोलने के लिए हाथ बढ़ाया लेकिन उसका हाथ दर्वाजे की तेह तक पहुचने से पहले ही एका एक दर्वाजा खुला और चौकट पर इंस्पेक्टर प्रभुदयाल प्रकट हुआ उसने निहाल सिंग के हाथ में रिवालवर देखी उसकी आँखों में वहशत देखी और फिर बिजली की फूर्ती से उसका हाथ अपनी बैल्ट के साथ लगे फॉलेस्टर में रखी रिवालवर की और बढ़ा टोनी निहाल सिंग चिलाया परे हट जाओ और साथ ही उसने फायर किया गोली टोनी के बाई कंदे में लगी और उसका सारा शरीर फिरकनी की तरह घूम गया तुरंत प्रभु देयाल की रिवालवर ने आग उगली गोली निहाल सिंग की चाती में धस गई तुरंत उसकी चाती से खून का फवारा छूट पड़ा फिर एका एक उसके घुटने मुड़े उसकी अपनी रिवालवर पर से उसकी पकड धीली पड़ गई और फिर उसका शरीर स्लो मोशन में नीचे जुकता हुआ उसकी कुर्सी और मेज के बीच पर्ष पर धेर हो गया तुनी अपने घायल कद्रे को थामे जमीन पर बैट गया था उसका चहरा पीड़ा से विक्रित हो उठा था जुआला प्रसाथ आतंकित भाव से एक दिवार के साथ लगकर खड़ा हो गया उसकी सांस धौंकरी की तरह चल रही थी और उसकी आँखे उसकी कटोरियों से बाहर उबली पड़ी थी वहां मौजूद लोगों में से केवल रूही ऐसी थी जिसकी निगाह में वहां कुछ भी नहीं हुआ था उसका चहरा अभी भी भाव हीर था और वो वहां यूँ खामोश बैठी थी जैसे वहां उसके इलावा कोई भी मौजूद नहीं था दोस्तो आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें आपको यह कहानी कैसी लगी कौमेंट में जरूर बताए मुझे और इस कहानी को यहां तक सुनने के लिए थैंक यू मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना और अपनों का बहुत सारा कर्यालर की